कि विज्ञान भैरव तंत्र की एक विधि में आपने बताया कि ज्ञाता, ज्ञान, ज्ञेय, इस ट्रिनिटी में से सिर्फ ज्ञाता ही बचेगा अंत में, किंतु मुझे तो लगता है कि कम से कम दो जरूर बचेंगे, एक जानने वाला और एक जानने जाने वाला विषय। कृपया मेरा भ्रम दूर कीजिए। अब आपने खुद ही कह दिया कि यह भ्रम है। तार्किक रूप से यह बात ऐसी लगती है कि जहां जानने वाला है वहां जरूर वह भी होगा जिसे जाना जा रहा है। नोन एंड नोअर, तर्क के हिसाब से ऐसा लगता है, किंतु अस्तित्वगत रूप से ऐसा नहीं है। हम अंतर्मुखी हो जाते, बाहर की सारी इंद्रियां हमारी बंद हो जाती। भीतर कौन है? एक बात तो पक्की है, वहां कोई दूसरा नहीं है। अगर वहां भी दूसरे प्रवेश कर जाएं फिर तो उसको भीतर कहना बेमानी हो गया, फिर तो वह भी बाजार हो गया, दूसरे लोग प्रवेश कर गए। नहीं, भीतर का अर्थ ही है हमारा अंतरतम, वहां हमारे अलावा कोई नहीं है। तो वहां हम जो भी जान रहे हैं, चैतन्य का एहसास, ओंकार की अनुभूति, आलोक का दर्शन, जीवन ऊर्जा का एहसास, वह हम ही हैं। हमसे भिन्न और पृथक वहां कोई दूसरा नहीं है। तो जहां तक बहिर्जगत का सवाल है, यह तर्क बिल्कुल ठीक है कि जहां कोई जानने वाला है वहां एक विषय भी होगा जिसे जाना जा रहा है, ऑब्जर्वर एंड ऑब्जर्व्ड। लेकिन अंतरतम में इसका ठीक विपरीत घटित होता है, the observer becomes the observed. हम ही जान रहे हैं और स्वयं को ही जान रहे हैं। तो महावीर का यह कहना कि अंततः केवल ज्ञायक ही रह जाता है, जानने को कुछ और नहीं, कुछ पराया नहीं, इसलिए तो हम उसको आत्मज्ञान, सेल्फ रियलाइजेशन कहते हैं। पर जैसी कोई चीज नहीं। इस बात को अनुभव से पकड़ें, तार्किक रूप से नहीं।